अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी Eid special ग्लोइंग मास्क, जो कि आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लो देगा और शाइनी करेगा और बिल्कुल क्लियर और ग्लास स्किन आपकी हो जाएगी। तो मैं आज आपसे शेयर करूंगी इस वीडियो में मास्क, दो तरह के मास्क मैं आपसे शेयर करूंगी। ये दोनों मास्क हमारी स्किन को जो है वो ग्लो देंगे, फेस को शाइनी बनाएंगे। ईद पे आपकी स्किन बहुत चमकदार और शाइनी सी नज़र आएगी। तो पहला मास्क बनाते हैं हम। हमें चाहिए दो चम्मच दही। इस मास्क को बनाने के लिए दो चम्मच दही चाहिए हमें। उसमें हम लेंगे हाफ़ स्पून जो है वो हल्दी ऐड करेंगे इसके अंदर। और उसके बाद हमें चाहिए लेमन। लेमन हमने लेना है हाफ़, उसका हाफ़ लेमन का हमने जूस निकालना है, यानी कि एक चम्मच जूस उसका निकलेगा, वो हमने इसमें ऐड करना है। ये मास्क हमारा रेडी हो जाएगा। इसको मिक्स करना है अच्छी तरीके से और फिर हमने फेस फेस पे, नेक पे और आप चाहें तो अपने हाथों पैरों पे भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसको रोज़ाना आप लगाएं, ईद से पहले पहले रोज़ लगाएं इसको, आप देखेंगे एक दिन में ही आपको फ़र्क दिखेगा। ईद पे आपकी स्किन बहुत अच्छी शाइनी और ग्लोइंग हो जाएगी। अगर एक्नी है तो वो भी ख़त्म हो जाएगी और स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। कलर थोड़ा सा आपको फेयर होने लग जाएगा, बहुत ज़्यादा शाइन आती है बिकॉज़ लेमन इसमें ऐड किया हुआ है। तो लेमन जो है वो स्किन को फ्रेशनेस देता है और शाइन करता है, ब्लीचिंग इफेक्ट होता है लेमन के अंदर। और दही जो है वो हमारी स्किन के लिए वैसे ही बहुत अच्छी होती है, हमारे कलर को फेयर करती है। तो ये इस तरीके से मास्क जो है वो बन के रेडी हो चुका है। तो इसको रोज़ाना लगाएं, पंद्रह से बीस मिनट लगा के आप छोड़ दें। जब ये ड्राई हो जाएगा तो आप इसको जो है वो मसाज करने के बाद आप इसको वॉश कर लें। रोज़ ये ट्राई करें, कोशिश करें इसको एक दिन बनाएं और उसी दिन लगाएं, वरना आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन इसको चला सकते हैं, उसके बाद आप दोबारा इसको बना सकते हैं। तो ये रोज़ के रोज़ वाला मास्क है और इसको बना के आप ट्राई करें। इसमें कोई इस तरह के इंग्रेडिएंट नहीं है जिससे आपको नुकसान हो। तो ये बहुत इफ़ेक्टिव है। पहला तो ये मास्क हो गया। अब जो दूसरा मास्क है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो अब हम चलते हैं उस मास्क को बनाने की तरफ। अब ये मेरे पास है यहाँ पे क्यूकम्बर का जूस। मैंने खीरे को कद्दूकश करके उसका जूस निकाल लिया था। अब हम जो है इससे बनाएंगे एक और मास्क। खीरा वैसे ही हमारे लिए बहुत अच्छा होता है। सबसे पहले हमें चाहिए एक चम्मच चावल का आटा हमने लेना है। उसमें हमने जो है वो एक चम्मच हमने यहाँ पे लिया है मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी ऐड करनी है और उसके बाद हमने इसमें एक चम्मच जो है वो दही ऐड करनी है और दही के बाद हमने इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम इसमें खीरे का जो जूस हमने निकाला है वो हम इसमें इतना ऐड करेंगे कि इसका अच्छा सा एक मिक्सचर तैयार हो जाए। इसको हमने इतना मिक्स करना है कि इसका पेस्ट तैयार हो जाए अच्छा सा। इसको हमने अप्लाई करना है वही पंद्रह से बीस मिनट ड्राई होने तक हमने रहने देना है और फिर हमने इसको जो है वो वॉश कर लेना है किसी अच्छे फेस वॉश से, माइल्ड फेस वॉश से। और फिर आप देखेंगे कि आप ईद पे आपकी स्किन जो है वो ग्लो करेगी। अगर आप चाहें तो आप दोनों मास्क अप्लाई कर सकते हैं, एक सुबह में एक शाम में। अगर आप चाहें तो कोई भी एक मास्क यूज़ कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। दोनों मास्क के बहुत अच्छे फ़वाइद हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा ग्लो चाहते हैं तो दोनों को लगाएं, वरना तो आप कोई भी एक मास्क यूज़ कर सकते हैं। ईद से पहले पहले आपकी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा ग्लो करने लग जाएगी। ये बहुत इफ़ेक्टिव मास्क है, इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं।
दोनों मास्क जो है वो बनकर रेडी हो चुके हैं। एक जो है हमारा योगर्ट वाला मास्क है, ये हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा शाइन और ग्लोई बनाता है, ग्लोइंग स्किन हमारी हो जाती है। और उसके साथ हमारा दूसरा जो है वो मुल्तानी मिट्टी मास्क है, वो हमारे फेस से डर्ट को ख़त्म करता है। स्किन अगर आपकी टैन हो चुकी है तो वो बिल्कुल रिमूव करेगा स्किन से टैन, और धूप के जो भी असरात हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। सो ये बहुत अच्छे मास्क है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।